यहां एक दालाब भी बना हुआ है उसकी मिट्टी ले जाते हैं लोग उससे भी उन्हें शिफा हासिल होती है तो माशाला इस वक्त हम कच की सर्जमीन पर हैं और कहाए जाता है कि यहां से तक्रीबर 35 किलमेटर की दूरी पर आपका सरे अन्वर दफ्न है और यहां पर आपका जिसमें मुभारक दफ्न है और आज़ीट यह वो पेड़ है जो के करामाती पेड़ा और कहा जाता है कि जिसकिसी को अउलाद नहीं होती है अगर वो इस तो नाजिने इस वक्त मैं गुजरात के कच्छ में हूँ और कच्छ की ही एक मश्वरो मारूफ दर्गा हजत हाजी पीर रह्मतुल्लाही ताल आलाए कि आस्ताने पर मैं आ चुका हूँ और आपको बता दू कि यहां पर आने के लिए मैं सबसे पहले भुज में उतरा था वहा आपको आस्ताने के ज्यारत करवाते हैं और यह नजारा देखाते बहुत तेज हमाएं हैं समुद्र का आखरी इंदुस्तान का आखरी छो रहे इसके कुछी दूरी से फिर पाकिस्तान का बॉर्डर भी शुरू हो जाता है और बहुत स्टेज हमाएं हैं और 100 किलोमीटर के दाएरे से हम लोग चल के आए हैं वाइट रन के बीश से हम लोग आए हैं तो वहां पर एक भी घर या बस्ती नहीं थी जिसके बाद यहाजी पीर का यह इलाका पड़ा तो चलिए आपको हाजी पीर की सास्ताने की जिहारत कर बाते और खुझ भी जिहारत से फैजयाब होते ह तो नाजीन इस वक्त हम गुजरात के कच के हाजी पीर की दरगाव पर हैं और यह वो हाजी पीर का मेंगेट है और तक्रीबन सो किलो मीटर का सफर है भुझ स्टेशन से यहां आने के लिए और किसी तरह का कोई साधन नहीं मिला हम पर्सनल सवारी से आये हैं और यहां आने के लिए कोई साधन है भी नहीं अगर आप भी आना चाहते हैं तो अपने ही साधन से आप यहां तक आ सकते हैं तो बहुत खुबसूरत नजारा है चलिए आपको अंदर चलके जियारत करवाते हैं तो हाजी पीर रहमतुलाही तला लाही कि यह सास्ताने की तो नाजिन इस वक्त हम आजी पीर रहमतुलाही तला लाही के आस्ताने पर हैं जिने शाहिए शाह कच्छगरी नावाज के नाम से जाना जाता है आप देख सकते हैं कि इस वक्त हम उनके आस्ताने पर हैं और कहाए जाता है कि यहां से तक्रीबन 35 किलोमेटर की दूरी पर आपका सरे अन्वर दफन है और यहां पर आपका जिसमें मुबारक दफन है और आपको कच्छ शहन शाह कच्छ का गरीब नवाज कहा जाता है और माशालला मश्यूर मारूफ आस्ताना है तो यह आपके आस्ताने के शहन को कुछ नजारा है अभी हम अंदर चलकर विए आपको जियारत करवाएंगे तो आप्वज्आइफ की रहाएंगी नाजारा है और माशालला यह भुज से तक्रीबन 100 अकिलोमेटर की दूरी पर ह और वहां से आपको यहां आना होता है तो नाजिनी यह वो पेड़ है जो कि करामाती पेड़ा और कहा जाता है की जिस किसी को अउलाद नहीं होती है अगर वो इस पेड़ से पति ले जाकर खाथा है तो हाजी पीर के सब के ऐसे अच्छी पेड़ा टालाव सिवा देता है और यहां पर एक तालाब है उसकी भी मिंस से अच्छा है जते है गरीब नमाज रहमतुलाही के आस्ताने पर हैं और माशालला बहुती खूबसूरत नजारा है हजारों के तादाद में तो जाहरी ने वो यहां पर तश्रीफ लाते हैं तो नाज़ीन इस वक्त हमारे साथ संजरी टूरेंड ट्रवल्स के अनवर हुसेन खलीफा जी जो के गड़सीसा में रहते हैं वो हमारे साथ हैं हाजी पीर दरगा और आसपास के जो तमाम टूर हैं वो यहां के लोगों को करवाते हैं और हिंदुस्तान के मुबाली के बहुत से टूर आपने लोगों को करवाए हैं और वल्यों से निजबत रखते हैं और उनकी जियारत करवाते हैं इस वक्त हम इनके साथ हाजी पीर की दर्गाह पर हैं और यहां पर भी हम इनके साथ आएं और माशाआलला मैं सुकर उजार our कि इन्होंने अपना वक्त निकाला और हमारे साथ हाजी पीर की दरगाह पर आए हैं तो अन्वर हुसेन खलीफा जी अब आगे की बारे में बताएंगे यहां की दरगाह की बारे में हाजी पीर के जो खादिम हैं हम उनकी दरगाह की तरफ जाते हैं और बताया जाता है कि अगर आप हाजी पीर की दरगाह पर आते हैं तो उनके खादिम की दरगाह पर भी जाना जरूरी है। जाता है है कि अगर आता है जहां हर इंसान आता है। नाजी नभी एनवर हुसान खलीफ़जी ने हमें बदाया कि आस्ताने पर आज आज भी करामातों का जहूर होता है और हजारों की तादाद में जो लोग हैं वो आज भी आपके आस्ताने पर आते हैं और आपके फैज हासिल करते हैं आपके आस्ताने पर जैसा कि मैंने दिखाया कि एक पेड़ है अनवर जी ने बताया है कि जो भी बेवलाद लोग हैं वो इस पेड़ से अगर पत्ति ले जाते हैं और उसे खाते हैं अक्यतत के साथ तो इंशाललह हाजी पीर उन्हें अधा कर देते हैं आपके यहाँ एक टलाब भी बना हुआ है उसकी मिट्टी ले जाते हैं लोग उससे भी उन्हें शिफा हासिल होती है तो माशाथ लिए इस वक् जारत करनी होती है तो मशालाह मैं थोड़ी सी जारत आपको भी करवा देता हूँ आज हम है हाजीपी सरकार की बारगार में और हाजीपी सरकार वो महान वलिये कामित कच्की सरजमी पे है तकरीबन 500 साल पहले की बात है कि रेगिस्तान में हाजीपी सरकार अपने मादरे बतन जो पाकिस्तान में मुल्तान है मुल्तान की सरजमी को छोड़ कर एक बयाबान जंगल रेगिस्तान की सरजमी पे हाजीपी सरकार को ऐसे बसारत हुई थी लबिय पाक स्लिलाव ताला अले रस्लम ने एक इसारा किया था कच्की सरजमी पे जाईए जहां रेगिस्तान है बयाबान जंगल है उस एरिया में जाईए जो दीन इसलाम की तब्लीग करनी है तो हाजीबी सरकार अपने मादरे बतन मुल्तां को छोड़ कर कच्की सरजमी ऐसे बयाबान जंगल में जब तस्रीफ लाए उस दोर उस जमाने की बात अगर करने जाए तो यहां बयाबान जंगल था रेगिस्तान था और रेगिस्तान में पानी की बहुत ऐसी किल्लत थी उस पानी पीने के लिए इंसानों को क्या जानवरों को भी नहीं था उस दोर में आजीबी सरकार जब तस्रीफ लाए यहां पानी का भी बंदोबस कर दिया उनके इलावा जहां जितने भी लोग रहते थे यहां पास में एक नरा गाउ है नरे गाउ में उस जमाने में उस दोर म जो रहते थे उन लोगों में से कई लोगों ने दिन इसलाम कबोल किया और उसके बाद आधीी सरकार को मनाया कि 하나ृ आप हमारे नरे गाउ में रहने आईए तो आधीभी सरकार रात को यहां सके इबादत करने के बाद जब रात को नरे गाउ में जाते थे सुबे शादिक वज आप Including सर्सेधित सरकार इस जगा पर आते थी यह मामुर्द चालू रहा उसके आता हुआ। नरे गाउम में इस जमाने इस दोर में एक ऐसा लुटारू आयا जिस तरह से जयसर केर उसका नाओ है। उसका नाम जो था जैसल केर था, उस लुटारूम ने ऐसा आतक मचाया, जो नरे गाउ में जो भी माल सामान था, इस तरह से जानवर भी थे, जो एक बुरिया गाउ, बुरिया औरत थी, जिसका नाम जो ब्रामन पंडित गिनाती से आती थी, उसकी एक गाय थी, उस गाय को भी जैसल के रूट के चला गया, जिस तरह से रूट के चला गया, उसके बाद ऐसा हुआ, जब आजीबी सरकार नरे गाउ में तस्री पेके गए, तब उस बुरिया औरत ने कहा, मेरी एक गाय थी, जो गाय जैसल के रूट के चला गया है, तो आजीबी सरकार ने यहां से गोड और सहीद हो जाने के बाद भी अपने धर मुबारक से उस गाय को लेकर उस प्रामट पंडित देवा की गाय थी उसको गाय दे दी और उसके बाद आजीवी सरकार अपने धर मुबारक से जहाद दफन हुए ऐसे महानमलिय कामिल है जो हिंदू बेवा की एक गव माता के लिए हाजीवी सरकार ने अपने सर की पुर्वानी दी है यह कचके राजा कचके सहिंसा है इस तरबार में आप आएंगे जिस तरह आप से भी मनत करेंगे बे उलाग को यहां उलाग मिलती है नाबीने को आखे मिल की है और जो भी बिमारी वाले लोग आते है चायद केंसल हो कोई भी बिमारी हो इस तरबार में उसे सिफा मिलती है लेकिन बैटने का तरीका यह है आप जिप पकड़ कर इस तरबार में तिन तिन तिक बैट जाईए इंशाला मुझे यकिन है कि यह दरबार वो दरबार है यहां से हर इंसान की मुराद पूरी होती है। यह कच्च के लाजा, कच्च के सैंसा, सैंसा एक कच्च, हाजिबी सरकार का दरबार है। और हम आज कुछ नसीब है, कि आज स्टोरी ओव खुलिया अर्दा, यह चेनल वाले यूपी से कच्च की सरकार का दरबार है। लोग हमारे इस चैनल को देखते हैं, अगर वो यहां कच्च की सरजमीन पर आते हैं, तो आपका वो टूर किस दिन होता है, कि वो लोग अगर आना चाहें, तो आप कच्च के जो तमाम ओलिया एकराम हैं, उनके जियारत वो कर सकी। कच्च की सरजमीन पे तो बहुत सारे बुज़गाने दीन हो लिया एकराम है, हम संडे के दिन आजी पीर लगपत करोर पीर सुपी मिया, कोटला जडो दर, इस तरह से हम एक साइड में जियारत करवाते हैं, दूसरी तरफ संडे के दिन, जो अबडासा की साइड में मियू, अब्दुल्ला, लांगो पीर, दादी सुमरी, आरी खाना, नरेरी, इस साइड में हमारा टूर का पोग्राम रहता है, ये संडे के दिन हमारा इस तरह से पोग्राम रहता है, कच्की सर्जमी पे एक दिन का हमारा ये पोग्राम रहता है, इनके इलावा हमारा कई सारे, कस्मीर तक, कच्से लेकर बंगार की खाडी तक, और कस्मीर से लेकर कन्या कुमारी तक का, हर एरिया में हमारा टूर का पोग्राम रहता है, और हर बुज़गान दीन अलिया एकराम के मुकदस तर्वा की जियारत भी करते हैं और उसकी सही तरह से जो डीटेल जो माईटी होती है इंशाला हम पेस करते रहे दिए तो नाज़ीन ये बाहर से कुछ नजारा है अज़ता हाजी पीर रहमतुलाहित आले के आस्ताने का आप देख सकते हैं बहुत ही खुबसूरत गुम्बत बना हुआ है और माशाला दिल को पुरसुकून आता है और देख सकते हैं कितना खुबसूरत नजारा है इस वक्त हम गुजरात की कच्छ में है और भुज इस्टेशन से तकरिवन सो किलो मिटर की दूरी पर ये आस्ताना वाके जिसे हाजी पीर के नाम से जाना जाता है और आपके आस्ताने से फाइज हासिल करते हैं तो इसी रास्ते से हम आजी पीर गए थे और अभी हम वापस जा रहे हैं लगपत जाना था लेकिन हम जाना सके क्योंकि हमारी गाली जो है खराब होई थी और उसमें हमने जासे डीजल डलवाय था उसमें खराब डीजल डाल जिसके वज़ें दिक्कत आगे हैं तो अब नहीं जा पार रहे हैं इंशालला अगर वक्त मिलेगा तो कल जाएंगे यहां की रोड भी जो है आप देख सकते हैं कि खराब है तो इसकी वज़े से तो यहां पर ट्रांस्पोर्टेशन का जो सिस्टम है वो पहले से ही खराब ह और उसके बाद जो यहां पर आने जाने वाली गाड़ी हैं लोग अपनी परसनल गाड़ियों से यह आते जाते हैं और आप देख सकते हैं कितना खुबसूरत नजारा है और वाइट रन के नाम से जाने जाते हैं नमक का जो उत्पादन होता है यहीं पर होता है जादा तर यह देखिए इस तरफ तमाम यहां पर बगएरा लगे हुए है दूर दूर तक आप देखेंगे तो आपको सिर्फ पानी पानी नजार आएगा आप देख सकते इस तरफ स्टार वो तरफ आपको पेड़ भी नहीं नजार आएगा और इसी तरह का पूरा रास्ता जो है यह जो है यह यह दो आपको अब लूगए आपको अब कर दो यह दो नजार आता है तो अभी इसी रास्ते से हम लोग आज़ी पीर गये थे वापस आए है